आज के इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ एक पेपर लेंब जिससे घर डेकोरेट करने से घर बहुत ही सुन्दर लगता है और इसको बनाना बहुत ही इजी है और आप चाहे तो इसको बहुत ही कम कीमत में अपने घर पे भी बना सकते हैं इसलिए ऐसे ही खुबसूरत ए तो हमें पेपर लेंब बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए कुछ ऐसे एफोर साइस के पेपर्स उसके बाद हम इस पेपर के चारो साइट को बिल्कुल मीडियल से मार्क कर लेंगे अब हम सभी मार्क को एक दूसरे के साथ जोड देंगे जिससे हमें एक डायमंड शेप देखने को मिलेगा उसके बाद हम इस डायमंड के दो ओपोजिट पॉइंट्स को जोडते हुए एक बिल्कुल सीधा लाइन ड्रॉ करेंगे अब इस लाइन के उपर 2.4, 5.3, 8.3 सेंटिमीटर्स के उपर तीन मार्क बनाएंगे और पहले बाले लाइन के बिल्कुल पर्पेंटिकुलर वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे ध्यान रखे कि ए दो लाइन आपास में बिल्कुल समोकुन बनाना चाहिए नहीं तो ये पेपर लेंप अच्छे से नहीं बन पाएगा बिल्कुल सेम तरीके से हमें दूसरी तरब भी ऐसा करना है अब हम इस मीडिल वाले लाइन को अच्छे से मिटा देंगे और बिल्कुल लाइन बराबर पूरे पेपर को काट लेंगे छोटे छोटे लाइनों को फिर से एक बर बना लेते हैं क्योंकि ये सही से दिखाई भी नहीं दे रहें अगर आप सोच रहे हैं कि पेपर को काटने के बाद इस मीडिल वाले लाइन को आप मिटाएंगे तो ऐसा गलती बिल्कुल भी मत करना क्योंकि उससे पेपर के साइट्स फारने की पूरे पूरे चांसे रहेंगे अब हम बहुत ही ध्यान से बिल्कुल इस लाइन बराबर पूरे कागस को काट लेंगे अब हम कागस को कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे ताकि इसको लैम का एक पोपा शेप मिल सके लेकिन बिल्कुल ऑव्यास बात है कि एक पेपर के शीट से पूरी पेपर लैम्प नहीं बन सकती इसलिए हमें बिल्कुल इसी तरीके से टोटल आठ पेपर काट के उसको बिल्कुल ऐसा शेप देना है अब सारे पेपर को प्रुपा शेप में लाने के बाद हमें एक दूसरे पीस के कटे हुए हिस्से को कुछ इस तरीके से फोल्ड करके आपस में जोर देना है अब एक एक करके हमें पुरे एक पीसे को आपस में जोर देना है ताकि एक लैम के शेप में आ सके टाकि वेप एलिए और बाद है एक तुन सारी पार देना बाद मेर बाद है इस तास च्पित करके जोर देना के एक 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 मेर कीपर को आपस में अा सकता meर और है तो फाइनली जो है हमारे सारे पेपर के पीसे एक लैम के शेप में आ गए अब हम एक थार्मो कॉल के पीस को कुछ इस तरीके से काट लेंगे इस थार्मो कॉल के छेट से एक लोग पावर लाइट डालेंगे और फाइनली पूरे चीज को हमें एक पेपर लैम के अंदर सेट कर देंगे बस हमारा पेपर लैम अब बिल्कुल तयार है अगर कुछ बाकी है तो बस इस पेपर लैम को जलाने का उम्मीद है कि ए वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा एंड ऐसे वीडियो और भी इस चैनल पर देखने के लिए चैनल को ज़रू से सब्सक्राइब करना मिलता है इसके नेक्स वीडियो में और एक बिल्कुल नए टॉपिक के साथ तिल दें गुडबाए